कि पाई टेक्टर का परफोंस देख सकते हो यह कायर पर किस तरह यह भूम रहा है रोटेट करना गाई तो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल पर दोस्तों तो दोस्तों हर किसार की जरूर वहलूत होते कि एक अच्छा टेक्टर उसको केती बाड़ी करने के लिए अच्छा टेक्टर मिले थो इसी सिल्सिले में आज हम यह देंगे दोस्तों तो दोस्तों वीडियो पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो दोस्तों आईए चले और देखते हैं वहाई पहले इस खेत में धाचा वह था दाचा का पेड़ हो गया है और आप देखो रोटावेटर के जरीए इस दाचे के पेड़ को फट अब देखो एक हाथ के बरहोगर मिट्टी आराम से इसने निकार दीए इसकी और देखो इस साइड यह दाचे के पेड़ है और थोड़ी और कोई फटल खड़ी है इसमें और रोटावेटर देख सकते हैं आप रोटावेटर देख सकते हैं जो साथ फिट का रोटावेटर आपको देखने को मिलता है और शक्तिमान का तो भाई टाइक्टर की परफॉमेंस आप देख सकते हो कितना बढ़िया चल रहा है और ये कितने बढ़न पर चल रहा है वो भी आपको बता देगे भाई किसान भाई ने भुला अर्पियंप पर टाइक्टर चल राखा एंगे या के और कॉन्सा के केर पर चल रहा है है तो बाइ इस साइड प्लेट्र में गाइस कि इस में शक्तिमान का रोतावेटर और सी दो साल किसी इस रॉटावेटर को बहुत हैवी पिरकार गए रोटा वेटर है गाइस तो दो तो वीडियो पूरी देखें अन्त तक और देखें किस पिरकार टैक पर चल रहा हमारा बाई यह तो आपने फैली वार ही देखा होगा इस तरह रोटा वेटर लाइवी चलता हुआ आपने जब बाई इसकी 40 परसेंट जो प्लेट है जो प्लेड इसकी गिज जाती है तो एक्षेंज भी हो जाती है रोटा वेटर की एज पता नहीं है और इसका कलर देख सकते हैं दोस्तों यह करीबन दो साल पुराना है और कलर देख सकते हैं और कलर कहीं से भी फाट नहीं आप तक यह बन कंडिशने रोटा वेडर की क्यों पारे भी हता सिन नहाए टोस्तों से रोटा शत्शों जा उड साल जार रोटार है त September कि इसका साइड का तब आए दोस्तों है तो कि द्लेडों की जो मिट्टी है उसको आठाने में मदद कलता है और कटाई में भी कोई दिक्कत नहीं यहां तिसमें कि यह रोटावेटर है जो कि 45-45 वाले टाइक्टर पर ही चल सकता है और छोटे टाइक्टर पर ट्राई नहीं गया उस पर ट्राई करके हम आपको बता देंगे तुबाई इस वीडियों पस इतना ही फिर मिलते हैं अबली वीडियों को साथ चैनल को लाइक करें सुस्क्राइब करें तरने वाद गाइस